दोस्त आप बिगिनर हो और निफ्टी फिफ्टी में option trading करते हो, जैसे ही आप ट्रेड लेते हो मार्केट साइडवेज हो जाता है और आपका नुकसान हो जाता है। यानी जब भी आप ट्रेड लेते हो आपका नुकसान हो जाता है, और जब आप ट्रेड नहीं लेते हो तो आपके हिसाब से ही मार्केट चलता रहता है। ठीक, तो आज मैं आपको एक ऐसा टाइमिंग बताने वाला हूँ, अगर उस टाइम पे ट्रेड लोगे तो आपको लॉस कभी नहीं होगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पर अगर आप ट्रेड लेते तो आपको लॉस होने का चांस बिल्कुल जीरो था, आपको प्रॉफिट ही होता, लॉस बिल्कुल भी नहीं होता। तो ऐसा क्या है यहाँ पे और ये कौन सा टाइमिंग है और ये आज ही सिर्फ हुआ है क्या डेली होता है? देखो ये जो टाइमिंग है ना, ये आपको डेली देखने को मिलता है। आप पैसा बचा के रखोगे तो डेली आप यहाँ पर प्रॉफिट कर सकते हो। लेकिन आप लोग क्या करते हो, आपके पास मान लो कम पैसा है, कैपिटल कम है, आप पूरा कैपिटल इधर गंवा दोगे और जब ये ट्रेड मिलेगा तो इधर तो पैसा ही नहीं, तो ट्रेड लोगे कहाँ से? तो वही बताऊंगा कि ये कौन सा टाइमिंग पे इस तरह का ट्रेड बनता है जहाँ पे आपको प्रॉफिट हो सकता है। आप लोग गलती क्या करते हो, देखो ट्रेड लेने का आप लोग का गलत फहमी क्या है, मैं आपको वो बताना चाहूँगा। देखो जो न्यू न्यू ट्रेडर्स है ना, वो उनकी गलती मैं आपको बताता हूँ, वो लोग गलती क्या करते हैं, कहाँ पे करते हैं। देखो न्यू ट्रेडर क्या करता है ना, जैसे यहाँ पर आपको ये मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर अगर आप देखो तो न्यू ट्रेडर जैसे मतलब वो सीखता है ना कैंडल स्टिक पैटर्न, ये हैमर, ये बुलिश हरामी, ये सब कुछ सीखता है। तो वहाँ पे सीधा सीधा बताया जाता है कि जैसे अगर इस तरह से बना पचास पर मतलब पचास परसेंट या फिर तीस परसेंट उसका बॉडी है, बाकी उसका स्टिक है। मान लो तीस परसेंट बॉडी है, बाकी उसका स्टिक है, थोड़ा बहुत निकला रहेगा, तो इसको हैमर बोलते हैं। लेकिन जो नया ट्रेडर है वो भूल जाता है, उसको क्या याद रहता है कि यार ये भी हैमर है, यानी अगर इस तरह से बन गया ना, यहाँ पे ऐसे बन गया ना, तो उसको ये भी हैमर दिखने लगेगा, लेकिन ये हैमर की तरह नहीं है, हैमर है ही नहीं। और यहाँ पे आप ट्रेड लोगे तो नुकसान हो जाएगा। और ट्रेडर ये भी देख लेता है कि यार इसका देखो ये अनसपोर्ट है, ये सबसे नीचे गया है तो मार्केट ऊपर जाएगा। अब देखो ये नीचे गया और यहाँ पर भी ग्रीन कैंडल बना लिया है, यहाँ पे देखो यहाँ पर भी ग्रीन कैंडल बना लिया। अब क्या करता हूँ, ट्रेड ले लेता हूँ, और वो यहाँ पे जैसे ही ट्रेड लेगा मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर सटाक देना नीचे गिर जाएगा, आपका स्टॉप लॉस हिट गया ना, आपका पैसा कट गया। तो ये गलती आप ना करो। देखो जब भी आप ट्रेड लो अच्छी तरह से देख लो कि ये हैमर बन रहा है कि नहीं, और सिर्फ कैंडल स्टिक के भरोसे आपको ट्रेड नहीं लेना है। अगर कैंडल स्टिक के भरोसे ट्रेड लेना है तो जैसे आपको दिखाता हूँ कहाँ कहाँ आप ट्रेड ले सकते थे। देखो यहाँ पे जैसे आप देखो यहाँ पर एक हैमर बना है ना, देखो मैं आपको दिखाता हूँ जूम करके ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। देखो यहाँ पे एक हैमर बना है ना, ये हैमर बना है, ये पूरी तरह से हैमर है। अब आपको ये भी देखना पड़ेगा कि इसको कोई ब्रेक तो नहीं किया। जैसे ये देखो ये इसके नीचे ही रह गया, ये वाला कैंडल जो है इसके नीचे ही रह गया। साइडों के देखो यहाँ पे साइडों में आपको दिखाता हूँ, देखो इस साइडों से, सॉरी भाई, देखो इस साइडों से नीचे ही रह गया। तो आपको क्या करना है, यहाँ स्टॉप लॉस लगाना है और आपको ट्रेड किधर लेना है। जब ये ग्रीन कैंडल जो है ना, इस ग्रीन कैंडल के मार्केट नीचे चला जाए, इधर चला है, तो यहाँ पे आपको खरीद लेना है। ठीक, यहाँ पे खरीद लेना है।
उसके बाद मार्केट देखो सटाक देना नीचे की ओर गया तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट हो जाता अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेते, लेकिन आप यहाँ पे गलती कर दे तो यहाँ पे आप ट्रेड लोगे नहीं। और भी अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो अच्छी तरह से हैमर बना है। यहाँ पे देखो यहाँ पे एक हैमर बना है। अब बहुत लोग क्या करेंगे, हैमर बनते ही यहाँ पे मतलब सोचेंगे कि मार्केट ऊपर की ओर जाएगा। मतलब न्यू ट्रेडर को बता रहा हूँ, जो लोग नए सीखते हैं और तुरंत ट्रेडिंग में घुस जाते हैं, वो क्या सोचते हैं कि यहाँ पे देखो यहाँ पे एक हैमर बना है और वो भी बुलिश हैमर बना है, यानी मार्केट को ऊपर ले जाएगा। मार्केट ऊपर की ओर है ही, मार्केट अभी और ऊपर जाएगा। लेकिन देखो हैमर बनते ही मतलब इसी हैमर बन ही रहा है और उसी में वो खरीद लेंगे। यहाँ पे खरीद मतलब हैमर, सॉरी मैं गलत बोल गया, यहाँ पे हैमर बन गया और मार्केट थोड़ा सा हैमर के ऊपर निकला तो आप खरीदोगे और देखो मार्केट थोड़ा सा तिन्नी सा ऊपर गया और ऊपर सटाक देना नीचे गिर गया, आपका लॉस हुआ ना। तो यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा कि भले ही ये बुलिश हैमर बना है तो मार्केट के नीचे भी गिरा सकता है। मतलब ये नहीं है कि बुलिश हैमर का काम ऊपर की ओर ही जाना है, बुलिश हैमर का काम नीचे भी है, नीचे भी ले जाएगा, ठीक। तो ये आपको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा अच्छे से। और सिर्फ यही नहीं, आपको एक चीज़ और समझना पड़ता है कि यहाँ पे सपोर्ट भी देखना पड़ता है। अगर आपने यहाँ पे ख़रीदा, ठीक, यहाँ पे ख़रीदा तो आप ये भी देखो कि इसका सपोर्ट कहाँ पे, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखो मैं यहाँ पे ये ले लेता हूँ, यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक। देखो मान लो यहाँ पे आपने ख़रीदा, अब यहाँ पे देखो एक सपोर्ट है ना, देखो यहाँ पे भी एक सपोर्ट है, यहाँ सॉरी सॉरी सपोर्ट बोल रहा हूँ, रजिस्टेंस, यहाँ पे एक रजिस्टेंस है, यहाँ पे रजिस्टेंस है और यहाँ पर भी रजिस्टेंस है। दो तीसरी बार रजिस्टेंस बना और मार्केट सटाक देना नीचे गिरा, ठीक। तो रजिस्टेंस का काम क्या है, देखो यहाँ पे जो रजिस्टेंस बन गया ना, अब यहाँ पे कुल सेलर बैठे हैं बेचने वाले। यहाँ पे मार्केट जब भी जाता है देखो सेलर नीचे गिरा देता है, बायर फिर जब यहाँ पे आता है तो मार्केट फिर से मतलब सेलर ऊपर से नीचे ढकेल देते हैं, फिर ऊपर गया सेलर फिर गिरा दिए तो मार्केट नीचे गिर गया। तो ये आपको समझना पड़ेगा कहाँ सेलर बैठा है कहाँ बायर बैठा है। अगर आप ये समझ गए तो आपको प्रॉफिट करने से कोई रोक नहीं सकता है, मैं प्रॉमिस करता हूँ, क्योंकि यही सिर्फ कैंडल स्टिक नहीं देखा जाता। अब देखो यहाँ पर आप यहाँ पर आप लाइन ड्रॉ कर लिए कि यहाँ पे रेजिस्टेंस बैठा है। अब आप ये भी ड्रॉ करो कि अगर यहाँ से मार्केट गिरेगा तो कहाँ तक जाएगा, कहाँ कहाँ सपोर्टर बैठा है। देखो सपोर्टर को भी आपको ध्यान में देना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे सपोर्टर भी दिखाता हूँ, सपोर्टर इसका कहाँ बैठा है। देखो अगर एक तरह से देखें तो यहाँ पे सपोर्टर इसका इधर बैठा है, देखो इधर सपोर्टर बैठा है ना, इधर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इधर सपोर्टर क्यों बैठा है। देखो यहाँ से मार्केट जब भी गिरता, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ से मार्केट जब भी गिरता है, यहाँ से देखो सपोर्टर बैठा है, मार्केट उठ, उठा देता है। फिर जब गिरता है तो यहाँ देखो सपोर्टर बैठा है, मार्केट फिर ऊपर उठा देता है। ऊपर से मार्केट गिरता है तो इधर देखो सपोर्टर है, यहाँ पे बड़ा सपोर्टर नहीं है, छोटा सपोर्टर, लेकिन बड़ा सपोर्टर इधर है। सपोर्टर सभी जगह आपको मिल जाएगा, लेकिन आपको ये भी ध्यान देना है कि सपोर्टर सबसे बड़ा कहाँ है। मार्केट यहाँ पर भी रुक सकता था लेकिन यहाँ पे नहीं रुका, थोड़ा नीचे चला आया, ठीक।
और अगर आप ध्यान दो तो यहाँ से जब मार्केट उठाना, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से मार्केट उठा फिर गया, फिर वहाँ से रजिस्टेंस ने ठेला, सपोर्टर यहाँ आया, देखो ऐसे ऐसे चलने लगा, उसके बाद फिर नीचे गिरा। तो ऐसे आपको सपोर्टर, सपोर्ट और रजिस्टेंस लाइन ड्रॉ कर लेना है और उसके हिसाब से ट्रेडिंग करना है, ठीक। तो ये भी आपको ध्यान में ध्यान दे के चलना पड़ेगा, तभी जाके आप प्रॉफिट कर पाओगे, नहीं तो आपका लॉस ही लॉस हो जाएगा। तो दिखा देता हूँ साइडवेज, पहले इसको मैं हटाता हूँ, ठीक, यहाँ पे इसको हटा देता हूँ और आपको साइडवेज दिखाता हूँ। देखो साइडवेज किसे कहते हैं, ओह सॉरी भाई, देखो यहाँ पे साइडवेज मार्केट चल रहा था, वो भी डाउन ट्रेंड में। यहाँ पर अगर आपको देखो एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, यहाँ सबसे पहले आपको यहाँ पे लाइन क्या ड्रॉ करना है, यहाँ से मार्केट देखो गिर रहा है, देखो यहाँ से मार्केट, ओ सॉरी यार भाई आज क्या हो रहा है, सही से ये साला, इसको पहले हटा देता हूँ और यहाँ पे देखो ट्रेंड लाइन में खींचता हूँ, ठीक, यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे मार्केट नीचे की ओर गिर रहा है, देखो मार्केट ऐसे नीचे की ओर ही आ रहा है ना, आ रहा है, फिर सपोर्ट लेके ऊपर चला जा रहा है। एक लाइन और खींच देता हूँ, एक लाइन और खींचता हूँ, फिर आपको अच्छे से समझ आएगा। देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी आता है, सपोर्ट लेके ऊपर चला जाता है। अब बताओ यहाँ पे क्या है, मार्केट देखो तो मार्केट ऊपर से गिरा, फिर ऊपर चला गया, फिर ऊपर से गिरा, फिर ऊपर चला गया, यानी ये ऐसे ही ऐसे चल रहा है। अगर यहाँ पे आप ट्रेड लोगे तो आपका स्टॉप लॉस काटेगा, फिर ऊपर जाएगा, स्टॉप लॉस काटेगा, फिर मतलब आप जैसे ही खरीदोगे थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर आएगा नीचे, आपका स्टॉप लॉस काटेगा, फिर ऊपर जाएगा। अब आप सोचोगे मैं ऊपर का लूँगा, आप ऊपर का जैसे ही लोगे थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, स्टॉप लॉस काटता, यानी यहाँ सिर्फ स्टॉप लॉस ही काटेगा। आपको ट्रेड वहाँ लेना चाहिए जहाँ मार्केट में बहुत ज़्यादा तेज़ी हो, तेज़ी रहेगी तो वहाँ पे आपका लॉस होने का चांस बिल्कुल जीरो है, वहाँ पे आपको प्रॉफिट ही होगा। अब यहाँ पे आपको जैसे दिखाना चाहूँगा, अब देखो यहाँ पे अगर मान लो, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, ठीक, तो आपको अच्छे समझ आएगा। यहाँ पे देखो मार्केट ऊपर की ओर जा रहा था, मान लो इधर आपने ध्यान नहीं दिया, आपको लगा कि भाई मार्केट ऊपर नहीं जाएगा, आपने यहाँ पे ध्यान दिया, हैमर बनाया। अब आपको लगा भाई हैमर बना है तो मार्केट अभी और ऊपर जाएगा, लेकिन मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया, इधर देखो मार्केट आया, उसके बाद नीचे नीचे फिर गिरा, यहाँ पे आ गया, स्टॉप लॉस काट दिया ना, तो आपका नुकसान हुआ ना। तो आपको ये देखना पड़ेगा। अब ऐसा तो अब देखो आगे का नहीं दिखता है, बात ये है ना कि अभी देखो मैं आपको चार्ट में दिखा रहा हूँ कि देखो यहाँ हैमर बनाया और यहाँ से ऊपर गया, यहाँ पे आप खरीदे हो तो आपको प्रॉफिट हो जाता। लेकिन जब आप लाइव चार्ट देखोगे ना तो ये हैमर बना ना, ठीक, आप देखो जरा, तो ये हैमर बना, अब ये हैमर बनने के बाद ये कैंडल बन रहा है ना, तो कितना धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। और यहाँ पर ये भी देखना पड़ेगा कि यहाँ पे देखो सपोर्टर भी बैठा है, यहाँ पे अगर आप देखो, वो सॉरी, यहाँ पे रजिस्टेंस भी बैठा है, देखो रजिस्टेंस भी बैठा है। मार्केट यहाँ जाता था तो मार्केट यहाँ से गिर जाता था, गिरा था ना, तो यहाँ पे ये देखना पड़ेगा। और इसके पीछे भी सपोर्टर बैठा होगा, तो ये सब कुछ आपको देखो यहाँ पर, यहाँ पर भी देखो सपोर्टर बैठा है ना, देख लो, यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, देखो भाई यहाँ पे देखो, ये देखो सपोर्टर ही सपोर्टर बैठे हैं ना, तो ये सब देख के चलना पड़ता है भाई, मतलब सपोर्ट रेजिस्टेंस सब कुछ देखना पड़ता है। अब आपको बताता हूँ टाइमिंग, नहीं तो आपको हो गया यार भाई बहुत तुमने पका रहे हो यार। अब देखो दोस्तों मैं आपको वो टाइमिंग बताता हूँ जहाँ पे आपको ट्रेड लेना चाहिए और वहाँ पे आपको प्रॉफिट या लॉस हो सकता है। ज़्यादातर प्रॉफिट ही आपको होगा अगर आप सही से ट्रेड करोगे तो, क्योंकि मोमेंटम बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको स्टॉप लॉस तुरंत लगाना है, नहीं तो आपका बहुत ज़्यादा लॉस भी हो जाएगा। देखो टाइमिंग है दो, दो बज के पचपन मिनट से तीन बजे वाली कैंडल जैसे ही पूरी तरह से बन जाए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो कैंडल आपको दिख रहा है ना, ये ग्रीन वाला हैमर की तरह, ये दो पचपन से लेके तीन बजे वाली कैंडल है। ये जैसे ही बनेगा और तीन बजे वाली कैंडल जैसे ही शुरू हो और ये जो ग्रीन है, ग्रीन वाले को ऊपर जैसे ही जाए, यहाँ पर आप खरीद सकते हो। यहाँ पे आप खरीद सकते हो अगर मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है। जैसे देखो मैं आपको फिर से दिखाऊंगा, ये दो पचपन वाली, ओ सॉरी, दो पचपन से तीन बजे वाली कैंडल है, क्योंकि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं देखता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इसको जैसे ये ब्रेक करे, मतलब ये जो दो पचपन से तीन बजे वाली कैंडल है, इसको ये जैसे ही यहाँ पे ब्रेक करे, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट जैसे ही जाए, यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो। यहाँ पे आप ट्रेड लोगे तो आपको बहुत ज़्यादा मतलब प्रॉफिट होगा और लॉस भी बहुत तेज़ी से होता है। तो आपको ये भी ध्यान देना है कि यहाँ से मार्केट जैसे ही ऊपर जाए ना, आपको इसको सर घस घिसकाते घिसकाते, देखो मार्केट जैसे मान लो मार्केट यहाँ पे आ गया, ठीक, मार्केट यहाँ पे आ गया, आपने यहाँ नीचे खरीदा, देखो आपने यहाँ नीचे खरीदा, अब मार्केट यहाँ पे आ गया, तो आपको ये वाला जो है ना, ये वाला, इसको ऊपर कर देना है, इसको आपको यहाँ पे रख देना है, यहाँ, यहाँ पे रख देना है, ताकि अगर मार्केट नीचे आए तो आपका लॉस ना हो, कुछ प्रॉफिट ही हो जाए। अब मार्केट ऊपर की ओर यहाँ आ गया तो आपको इसको घिसका के यहाँ कर देना है, मार्केट यहाँ आ गया, अब इसको आपको यहाँ घिसका कर देना है। अब देखो मार्केट में यहाँ थोड़ा डाउन आने लगा, देखो मार्केट में थोड़ा धीरे धीरे मार्केट चलने लगा ना, तो यहाँ पे था। अब मार्केट को क्या करो, एकदम ऊपर लेके जाओ इधर, और नीचे आएगा तो बिक जाएगा। तो आपको यहाँ पे पचास साठ पॉइंट मिला, पचास साठ, साठ पॉइंट आपको कम है क्या, पचास साठ पॉइंट बहुत है। तो आपको स्टॉप लॉस भी रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर मार्केट में इतना तेज़ी है तो मार्केट में गिरावट भी बहुत तेज़ी से आएगा, तो स्टॉप लॉस बहुत कम रखना, चार पॉइंट पाँच पॉइंट की स्टॉप लॉस रखना बस, उससे ज़्यादा नहीं। और स्टॉप लॉस चार पॉइंट चार पाँच पॉइंट का होगा ही, यही आपका स्टॉप लॉस होगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, देखो आ, भाई देखो यही आपका स्टॉप लॉस होगा, ये वाला। यहाँ पे आपका देखो, यहाँ पे आप खरीदोगे ऊपर, यहाँ पे खरीदोगे और यहाँ पे इसको जैसे ही ब्रेक करेगा, इसके ऊपर जाएगा खरीद लोगे और नीचे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। कितने पॉइंट का है यहाँ पे स्टॉप लॉस मैं आपको भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे सैंतालीस पे हमने खरीदा है, स्टॉप लॉस हमारा इकतीस है, तो आठ पॉइंट का स्टॉप लॉस है। तो बस इतना स्टॉप लॉस रखो और ऊपर जाएगा तो आपको बहुत प्रॉफिट होगा। तो दो बज के पचपन मिनट से लेके तीन बजे वाली कैंडल, जैसे ही बन जाए, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है उसको ब्रेक कर रहा है तो ऊपर की तरफ आप खरीद सकते हो, मार्केट नीचे जा रहा है तो आप नीचे की ओर खरीद सकते हो। लेकिन स्टॉप लॉस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पूरा कैपिटल एक बार में ख़त्म हो जाएगा। बस आज आज की वीडियो में यही दिखाना था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसी धमाकेदार वीडियो के साथ, और सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं आपको ऐसी ऐसी चीज़ें बताऊंगा ना कि आपको लॉस होगा ही नहीं। क्योंकि वो चीज़ आपको यूट्यूब पे कोई नहीं बताएगा। यूट्यूब पे सिर्फ ये बताएंगे आपको कि ये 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 चीज़ फॉलो करो आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। ये नहीं बताएंगे कि ये चीज़ फॉलो मत करो नहीं तो आपको नुकसान होगा, और ये मैं आपको बताऊंगा। तो ध्यान से सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय बाय।